जो सरकार के पक्स में प्रफोगंडा करेंगे उनके तो चैनल चली रहे हम किसी चैनल का बिरोध नहीं करते लेकिन सभी को चाहिए वो यहां की असल तस्वीर दिखाए हम आज भी कह रहे हैं बैरिकुट तोड़ना दिल्ली जाना अनक का सवाल नहीं है हाँ लेकिन दिल्ली मोर्चा लगाएंगे अभी ये फैसले पर हम काईम हैं और हम इसलिए रुके हैं पि वारता से कोई ना कोई हल निकल जाए मांगे मनाना अनक का सवाल तो बना सकते हैं विभाई हमारी मांग है पिशले 75 सालों से किसी सरकार ने नहीं मानी है उसको मान लीजिए और कल वारता में MSP ग्रंटी कानून पर बड़ी जबरदस्त बहस होई है ठीक है और C2 प्लस 50 के उपर जबरदस्त बहस होई है और किसा सुखत महौल में वारता हुई है सरकार ने पस्ताब दिया भी हम आपसे वारता जारी रखना चाहते हैं हम पूरी देश दुनिया को ये मैसेज देना चाहते हैं भी ठीक है अब केंदर भाग जाए उनकी मर्जी है जो कुछ मीटिंग में मंतरी महादे हमें कहते हैं अगर उ प्रकेले भरोसे पर सब कुछ हो जाइए संबब नहीं है उसको किस तरह से कानूनी जामा पहनाए किस तरह से हकीकत में किसान खेत मैदूर की मांग मान ली जाए वो प्रिकरिया में है सारा कार तो हम देश को बना भी हम बाद सीच से भागने वाले नहीं है हमारा आंतिम नि सुना कहा सुनी भी हो गई पर होई नहीं और दूसरा जैसे आप कल थे इस समय परसों जब हमने किसानों को जिस तरह एक तरफा ड्रोनर ने बंबारी किया हमने उसको रखा देखे कुछ छुटपुट इधर से भी हो सकता है लेकिन हमारे सारे किसान लोग अड़हाई घंटे तक मुझे पता है भी कोई एक तरफ से बंबारी हुई है तो हमें भड़काएं ना हमें उसकाएं ना इस तरह का कार मत करें और हम पूरी देश दुनिया के जितने बुद्धी जीवी हैं जितने हमारे सभी सहजोगी भाई हैं उनका सहजोग मांग रहा है सहजोग बड़े पैमाने पर हमें मिल भी रहा है और लोग बढ़ चड़कर आप देखेंगे ये मोर्चा रोज के रोज बढ़ता जा रहा तो ये लाखों लोग चाहे शंभू बाडर हो चाहे खनवरी बाडर हो वहां पर इकठे और अन्य बाडरों पर भी आपको बता कर हम कहेंगे भी तीन धरने हर्याना के अंदर शुरू हो चुके और लगातर बढ़ रहें जिसकी ख़बर तो कि इंटरनेट बंग है तो इसलिए खबर नहीं आती आपको तो लग चगे और गाजीपूर के किसान और गाजीपूर में भी किसान दिल्ली के और बढ़ते हैं हम चा करें जिस्ते सरकार को कुछ कहने का हमें बदनाम करने का मौका मलें लेकिन जो लोग परयास कर रहे हैं वो सरहानी है अच्छा है पिलोग निकल रहे हैं और पूरे देश वर में अंदोलन बढ़ रहा है इसलिए सरकार हमारे खिलाब पर चार प्रोपोगंडा कर रही है जिस कौन हमें क्या कर रहा है उनको लग रहा भी पूरे देश का किसान मजदूर उठखड़ा हो रहा है अगर सारे देश के किसान उठखड़े हुए तो मोधी जी को लगता है मांगे माननी पड़ेगी तो हमने कहा आज भी बोलते हैं हमारे दोनों फोर्मों की और से यह पकी ब हम किसान मजदूर की बात लगातर करते हैं और करते रहेंगा अब डलेवाल जी आपको आगे की बात मत आएंगा पुछ नतीज़े आ जड़के कि मेरा ख्याला मेनों बोल लाएं जो फिर मेरा काफी बलाव चालेंगे तो कि अधिका पुछी बाल रहता है जब तो पहला था सतकार योग पत्रकार दोस्तों हसी तो हड़ा सारें दा तैज दुनों शुक्र जारा रहा ते तानमत कर देंगे तुशी साथे नालों बद मु कि दुना फोर्मावलों बहुत तनवाती हैं शुक्र कि जारा तो अटे मैं जिस तरह के नाला कि बंदेर साब ने कल रखी है मैं बातों को रिपीट नहीं करना चाहता लेकिन मुने थोड़ा-थोड़ा एड़ जो करने वाली बात है वो मैं कर देता हूं देखिए एक तो ब सिरकार ने यह कहा कि आपके यह जो मस्पी की गरंटी का कनून है डाक्टर स्वामी नातन की रिपोर्ट का जो मामला है जो कर्ज मुक्ती का मामला है या डबल जू टीयों से एग्रिकल्चर सेक्टर को बाहर निकालने की जो बात है इस पे थोड़ी विचार विमर्ष हमें अपरी सरकार की अंदर करना पड़ेगा ओस विचार चर्चा दे लिए उन्हेंने साधे को लो थोड़ा समा मंगया ओ जिड़ा समा मंगया उन्हादा सीगा के सनुबद तो बद लेकर साधा इसीगा के साधे तुझी आपस चर्चा देखो कर लिया है एक पासे दा सरकार अपरी तो वारता कर रहे है